आप सब लोगों को हमारे YouTube चैनल नॉलेज दुनिया में स्वागत है। इस वीडियो में हम Online GK test 26 लेकर आए हैं, जिसमें हम top 50 GK question and answer discuss करेंगे, जो कि आपकी हर UPSC, SSC, Bank और सभी कॉम्पिटिटिव परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो ऐसे ही हम आपको 50 महत्वपूर्ण सवाल पूछेंगे और उसका उत्तर भी बताएंगे। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे विनम्र अनुरोध है कि चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप हर रोज ज्ञान वाला वीडियो पा सके। तो ये रहा पहला सवाल, फ्रेंच ओपन किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? इसका चार ऑप्शन है, A tennis, B cricket, C football या डी हॉकी। अगर आप लोग सोचना चाहते हो तो वीडियो पॉज करके आप सोच सकते हो, उसके बाद अपना उत्तर चेक कर सकते हो। इसका उत्तर है ए टेनिस। तो फ्रेंच ओपन टेनिस खेल के साथ जुड़ा हुआ है। ये रहा दूसरा सवाल, प्रथम पंचवार्षिक योजना किस साल शुरू किया गया था? इसका चार ऑप्शन है, ए 1948, बी 1949, सी 1950 या डी 1951। इसका उत्तर है डी 1951। तो प्रथम पंचवार्षिक योजना साल 1951 में शुरू किया गया था। ये रहा तीसरा सवाल, राष्ट्रपति जाकिर हुसैन की मृत्यु किस साल में हुआ था? इसका चार ऑप्शन है, ए 1965, बी 1987, सी 1969 या डी 1980। इसका उत्तर है सी 1969, तो यानी 1969। तो राष्ट्रपति जाकिर हुसैन की मृत्यु 1969 साल में हुआ था। ये रहा चौथा सवाल, कबड्डी खेल में एक दल में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका ऑप्शन है ए 10, बी 7, सी 8 या डी 6। इसका उत्तर है बी 7। तो कबड्डी खेल में एक दल में 7 खिलाड़ी होते हैं। ये रहा पांचवा सवाल, रावलपिंडी एक्सप्रेस किस खिलाड़ी को कहा जाता है? इसका चार ऑप्शन है, A Shoaib Malik, B Brett Lee, C Shoaib Akhtar या डी ईशांत शर्मा। इसका उत्तर है सी शोएब अख्तर, जो कि पाकिस्तान दल से है। तो रावलपिंडी एक्सप्रेस शोएब अख्तर को कहा जाता है। ये रहा छठा सवाल, जापान देश का राष्ट्रीय खेल यानी नेशनल गेम का नाम क्या है?
इसका चार ऑप्शन है ए क्रिकेट, बी सुमो कुश्ती, सी हॉकी या डी फुटबॉल। इसका उत्तर है बी सुमो कुश्ती। तो जापान देश का राष्ट्रीय खेल यानी नेशनल गेम का नाम है सुमो कुश्ती। ये रहा सातवां सवाल, इंद्रप्रस्थ इंडोर स्टेडियम भारत के कहां पर है? इसका चार ऑप्शन है A Mumbai, B Delhi, C Rajasthan या डी उत्तर प्रदेश। इसका उत्तर है बी दिल्ली। तो इंद्रप्रस्थ इंडोर स्टेडियम भारत के राजधानी दिल्ली पर है। ये रहा आठवां सवाल, सूर्य शेखर गांगुली किस खेल से जुड़े हुए हैं? इसका चार ऑप्शन है A hockey, B football, C chess या डी टेनिस। इसका उत्तर है सी चेस। तो सूर्य शेखर गांगुली चेस खेल से जुड़े हुए हैं। ये रहा नौवां सवाल, मक्का मस्जिद भारत के कहां पर है? इसका चार ऑप्शन है A Indore, B Nagpur, C Hyderabad या डी मुंबई। इसका उत्तर है सी हैदराबाद। तो मक्का मस्जिद भारत के हैदराबाद पर है। ये रहा दसवां सवाल, थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? इसका चार ऑप्शन है A football, B hockey, C badminton या डी क्रिकेट। इसका उत्तर है सी बैडमिंटन। तो थॉमस कप बैडमिंटन खेल से जुड़ा हुआ है। ये रहा ग्यारहवां सवाल, उन्नीस सौ बयानवे क्रिकेट वर्ल्ड कप की विजेता कौन सा देश बना था? इसका चार ऑप्शन है A Australia, B England, C Bharat या डी पाकिस्तान। इसका उत्तर है डी पाकिस्तान। तो उन्नीस सौ बयानवे क्रिकेट वर्ल्ड कप की विजेता पाकिस्तान देश बना था। ये रहा बारहवां सवाल, 2014 एशियाई खेल यानी एशियन गेम्स कौन से देश में हुआ था? इसका ऑप्शन है ए उत्तर कोरिया, बी दक्षिण अफ्रीका, सी दक्षिण कोरिया या डी जापान। इसका उत्तर है सी दक्षिण कोरिया, तो जो कि साउथ कोरिया के नाम से जाना जाता है। तो 2014 एशियाई खेल दक्षिण कोरिया में हुआ था। ये रहा तेरहवां सवाल, 2008 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक गेम यानी समर ओलंपिक गेम किस देश में हुआ था? इसका चार ऑप्शन है A Japan, B Greece, C चीन या डी ब्राजील। इसका उत्तर है सी चीन। तो 2008 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक गेम्स चीन देश में हुआ था।
ये रहा चौदहवां सवाल, ओलंपिक संकेत में पांच अलग अलग रिंग क्या दर्शाता है? इसका ऑप्शन है ए पांच महादेश, बी पांच महासागर, सी पांच देश या डी पांच नदी। इसका उत्तर है पांच महादेश। तो ओलंपिक संकेत में पांच अलग अलग रिंग पांच महादेश को दर्शाता है। ये रहा पंद्रहवां सवाल, इंटरपोल संगठन में कितने देश की सदस्यता है? इसका चार ऑप्शन है ए 190, बी एक सौ इक्यानवे, सी एक सौ बयानवे या डी एक सौ अट्ठानवे। इसका उत्तर है सी एक सौ बयानवे। तो इंटरपोल संगठन में एक सौ बयानवे देश की सदस्यता है। ये रहा सोलहवां सवाल, विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका चार ऑप्शन है A Paris, B Geneva, C Rome या डी बर्लिन। इसका उत्तर है बी जेनेवा। तो विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जेनेवा पर है। ये रहा सत्रहवां सवाल, विश्व शांति दिवस हर साल कब मनाया जाता है? इसका चार ऑप्शन है ए 21 दिसंबर, बी 21 अगस्त, सी 21 सितंबर या डी 21 जून। इसका उत्तर है सी 21 सितंबर। तो विश्व शांति दिवस हर साल 21 सितंबर को मनाया जाता है। ये रहा अठारहवां सवाल, चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया था? इसका चार ऑप्शन है A Premchand, B Rabindranath Tagore, C Radhanath Ray या डी मधुसूदन दास। इसका उत्तर है बी रविंद्रनाथ टैगोर। तो चित्रा उपन्यास रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया था। ये रहा उन्नीसवां सवाल, साहित्य अकादमी पुरस्कार पहले किस साल दिया गया था? इसका चार ऑप्शन है ए 1935, बी 1980, सी 1955 या डी 1960। इसका उत्तर है सी 1955 यानी 1955। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार पहले 1955 साल में दिया गया था। ये रहा बीसवां सवाल, यश चोपड़ा किस साल दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पाए थे? इसका चार ऑप्शन है ए उन्नीस सौ बयानवे, बी उन्नीस सौ अट्ठानवे, सी उन्नीस सौ या डी 2001। इसका उत्तर है डी 2001। तो यश चोपड़ा साल 2001 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पाए थे। ये रहा 21वां सवाल, जवाहरलाल नेहरू जी को भारत रत्न का पुरस्कार कब मिला था? इसका ऑप्शन है ए 1950, बी 1960, सी 1954 या डी 1955। इसका उत्तर है डी 1955। तो जवाहरलाल नेहरू जी को भारत रत्न का पुरस्कार 1955 साल में मिला था। आप लोगों का ऑनलाइन टेस्ट कैसा जा रहा है और आप कितना ठीक कर पा रहे हो, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ये रहा 22वां सवाल, मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार किस साल मिला था? इसका ऑप्शन है ए 1970, बी 1980, सी उन्नीस या डी 1981। इसका उत्तर है सी उन्नीस तो मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार उन्नीस साल को मिला था। ये रहा तेईसवां सवाल, ग्रामी पुरस्कार का शुरुआत किस साल हुआ था? इसका ऑप्शन है ए 1930, बी 1940, सी उन्नीस या डी 1980। इसका उत्तर है सी उन्नीस तो ग्रामी पुरस्कार का शुरुआत उन्नीस साल में हुआ था। ये रहा चौबीसवां सवाल, ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय का नाम क्या है? इसका ऑप्शन है A A R Rahman, B Amitabh Bachchan, C Bhanu Athaiya या डी सतीश कुमार। इसका उत्तर है सी भानु अथैया। तो ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय का नाम है भानु अथैया। ये रहा पच्चीसवां सवाल, भारत अपना पहला उपग्रह यानी सैटेलाइट किस साल लॉन्च किया था? इसका चार ऑप्शन है ए 1970, बी 1980, सी 1981 या डी 1975। इसका उत्तर है डी 1975। तो भारत अपना पहला उपग्रह यानी सैटेलाइट 1975 यानी 1975 साल में लॉन्च किया था। अगर आप लोग इसे नोट डाउन करना चाहते हो तो ये सभी प्रश्नों को नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि एक बार लिखने से आपको बहुत कुछ याद रह जाता है। तो ये रहा छब्बीसवां सवाल, भारत ने आईएनएस विक्रांत ब्रिटेन से किस साल खरीदा था? इसका चार ऑप्शन है ए 1956, बी उन्नीस सी 1960 या डी 1971। इसका उत्तर है बी उन्नीस सौ सत्तावन। तो भारत ने आईएनएस विक्रांत ब्रिटेन से साल उन्नीस सौ सत्तावन में खरीदा था। ये रहा सत्ताईसवां सवाल, अभिज्ञान शकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया था? इसका ऑप्शन है A Banabhatta, B Kalidas, C Panini या डी वाल्मीकि। इसका उत्तर है बी कालिदास। तो अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास जी के द्वारा लिखा गया था। ये रहा अट्ठाईसवां सवाल, लक्ष्मण झूला भारत के किस राज्य में है? इसका ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Uttarakhand, C Madhya Pradesh या डी आंध्र प्रदेश। इसका उत्तर है बी उत्तराखंड। तो लक्ष्मण झूला भारत के राज्य उत्तराखंड में है। ये रहा उनतीसवां सवाल, बेलूर मठ का स्थापना किसने किया था? इसका ऑप्शन है A Dayanand, B Vivekananda, C Vishwakarma या डी पंडित राजगुरु। इसका उत्तर है बी विवेकानंद। तो बेलूर मठ का स्थापना विवेकानंद जी ने किया था। ये रहा तीसवां सवाल, गजानन राव जोशी किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध है? इसका ऑप्शन है ए तबला, बी शहनाई, सी भावलिन या डी बांसुरी। इसका उत्तर है सी भावलिन। तो गजानन राव जोशी वाद्य यंत्र भावलिन के लिए प्रसिद्ध है। ये रहा इकतीसवां सवाल, भाखड़ा डैम भारत के किस राज्य में है? इसका ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Himachal Pradesh या डी आंध्र प्रदेश। इसका उत्तर है सी हिमाचल प्रदेश। तो भाखड़ा डैम भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में है। ये रहा बत्तीसवां सवाल, ताइवान देश का पुराना नाम क्या था? इसका ऑप्शन है ए ताजिए, बी फरमासा, सी तसिए या डी अग्रित। इसका उत्तर है बी फोर्मोसा। तो ताइवान देश का पुराना नाम था फोर्मोसा। ये रहा तैतीसवां सवाल, नॉर्वे देश का राजधानी यानी कैपिटल का नाम क्या है? इसका ऑप्शन है A Berlin, B Oslo, C Budapest या डी तेहरान। इसका उत्तर है बी ओस्लो। तो नॉर्वे देश का राजधानी यानी कैपिटल का नाम है ओस्लो।
ये रहा चौंतीसवां सवाल, फिलीपींस देश का मुद्रा यानी करेंसी का नाम क्या है? इसका ऑप्शन है A dollar, B peso, C rouble या डी रिंगेट। इसका उत्तर है बी पेसो। तो फिलीपींस देश का मुद्रा यानी करेंसी का नाम है पेसो। ये रहा पैंतीसवां सवाल, इंडिया हाउस विश्व के कौन से शहर में है? इसका ऑप्शन है A London, B Tokyo, C New York या डी बीजिंग। इसका उत्तर है ए लंदन। तो इंडिया हाउस विश्व के लंदन शहर में है। ये रहा छत्तीसवां सवाल, डेनमार्क देश की संसद का नाम क्या है? इसका ऑप्शन है ए डाइट, बी मजलिस, सी ड्यूमा या डी फॉलकेटिंग। इसका उत्तर है डी फॉलकेटिंग। तो डेनमार्क देश की संसद का नाम है फॉलकेटिंग। ये रहा सैंतीसवां सवाल, मैसेडोनिया शहर किस देश में है? इसका ऑप्शन है A Japan, B Norway, C Italy या डी ग्रीस। इसका उत्तर है डी ग्रीस। तो मैसेडोनिया शहर ग्रीस देश में है। ये रहा अड़तीसवां सवाल, बुलंद दरवाजा भारत के किस राज्य में है? इसका चार ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Himachal Pradesh, C Andhra Pradesh या डी ओडिशा। इसका उत्तर है ए उत्तर प्रदेश। तो बुलंद दरवाजा भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में है। ये रहा उनतालीसवां सवाल, तीन मूर्ति भवन में किस महान व्यक्ति का आवास था? इसका ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Rajendra Prasad, C Jawaharlal Nehru या डी प्रणब मुखर्जी। इसका उत्तर है सी जवाहरलाल नेहरू। तो तीन मूर्ति भवन में महान व्यक्ति जवाहरलाल नेहरू जी का आवास था। ये रहा चालीसवां सवाल, समता स्थल में किस प्रसिद्ध व्यक्ति का समाधि है? इसका ऑप्शन है A Jawaharlal Nehru, B Rajendra Prasad, C Sarvepalli Radhakrishnan या डी जगजीवन राम। इसका उत्तर है डी जगजीवन राम। तो समता स्थल में प्रसिद्ध व्यक्ति जगजीवन राम का समाधि है। ये रहा इकतालीसवां सवाल, Victoria terminus railway station Bharat के कहां पर है? इसका चार ऑप्शन है A Indore, B Delhi, C Mumbai या डी कोलकाता।
इसका उत्तर है सी मुंबई। तो Victoria terminus railway station Bharat के मुंबई पर है। ये रहा बयालीसवां सवाल, हम्पी मंदिर भारत के किस राज्य में है? इसका ऑप्शन है A Odisha, B Uttar Pradesh, C Karnataka या डी मध्य प्रदेश। इसका उत्तर है सी कर्नाटक। तो हम्पी मंदिर भारत के कर्नाटक राज्य में है। ये रहा तैयालीसवां सवाल, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम भारत के किस शहर में है? इसका ऑप्शन है A Mumbai, B Delhi, C Thiruvananthapuram या डी राजकोट। इसका उत्तर है बी दिल्ली। तो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम भारत के राजधानी दिल्ली पर है। ये रहा चौवालीसवां सवाल, कोझिकोडे जिला भारत के किस राज्य में है? इसका ऑप्शन है A Andhra Pradesh, B Kerala, C Tamil Nadu या डी मध्य प्रदेश। इसका उत्तर है बी केरल। तो कोझिकोडे जिला भारत के केरल राज्य में है। ये रहा पैंतालीसवां सवाल, विक्रमोर्वशी पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? इसका चार ऑप्शन है A Panini, B Valmiki, C Kalidas या डी चाणक्य। इसका उत्तर है सी कालिदास। तो विक्रमोर्वशी पुस्तक के लेखक का नाम है कालिदास। ये रहा छियालीसवां सवाल, संयुक्ता पाणिग्राही किस नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? इसका ऑप्शन है A Bharatanatyam, B Odissi, C Kuchipudi या डी मणिपुरी। इसका उत्तर है बी ओडिसी। तो संयुक्ता पाणिग्राही ओडिसी नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। ये रहा सत्तालीसवां सवाल, अमर्त्य सेन किस साल नोबेल पुरस्कार पाए थे? इसका चार ऑप्शन है ए 1990, बी 1995, सी 1998 या डी 1999। इसका उत्तर है सी 1998। तो अमर्त्य सेन साल 1998 में नोबेल पुरस्कार पाए थे। ये रहा अड़तालीसवां सवाल, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका ऑप्शन है A Delhi, B Mumbai, C Nagpur या डी चंडीगढ़। इसका उत्तर है बी मुंबई। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के मुख्यालय मुंबई पर है।
ये रहा उनचासवां सवाल, ऑस्कर अवार्ड हर साल किस महीने में दिया जाता है? इसका ऑप्शन है ए जनवरी, बी फरवरी, सी मार्च या डी अप्रैल। इसका उत्तर है बी फरवरी यानी फरवरी। तो ऑस्कर अवार्ड हर साल फरवरी महीना में दिया जाता है। ये रहा पचासवां सवाल और आखिरी सवाल इस ऑनलाइन टेस्ट का। सरदार वल्लभ भाई पटेल को किस साल भारत रत्न का पुरस्कार मिला था? इसका ऑप्शन है ए 1990, बी उन्नीस सौ इक्यानवे, सी उन्नीस सौ बयानवे या डी उन्नीस सौ चौरानवे। इसका उत्तर है बी उन्नीस सौ इक्यानवे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को साल उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत रत्न का पुरस्कार मिला था। आप लोगों को ये ऑनलाइन टेस्ट कैसा लगा और आप ये 50 सवाल में से कितना ठीक कर पाए हो, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और हो सके तो वीडियो लाइक, कमेंट और शेयर भी करना जरूरतमंद बच्चों तक। और हो सके तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।